आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न है, एक इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी में 25 किलो वोल्टेज से त्वरित इलेक्ट्रॉन प्रयोग किए जाते हैं। यदि वोल्टेज को हम क्या करते हैं 100 किलो वोल्ट तक बढ़ाते हैं, तब इलेक्ट्रॉनों से संबंधित डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य का मान क्या होगा? हम जानते हैं कि जो तरंग दैर्ध्य तरंग दैर्ध्य तथा वोल्टेज के बीच में संबंध क्या होता है? लैम्डा बराबर प्लांक नियतांक बटे वर्गमूल दो एम क्यू वी. ठीक है, यहाँ पर एच प्लांक नियतांक है, यह द्रव्यमान है, यह आवेश है तथा वी क्या है, वोल्टेज है। ठीक है, अब अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर पहले क्या दिया है, वोल्टेज का मान 25 किलो वोल्ट दिया है तथा बाद में बढ़ाने पर क्या हो जा रहा है, 100 किलो वोल्ट हो जा रहा है। तो चलो इसको हम ऐसे लिख लेते हैं कि जो पहले तरंग दैर्ध्य का मान है लैम्डा वन बराबर वो क्या हो जाएगा, प्लांक नियतांक बटे वर्गमूल दो एम क्यू पच्चीस किलो वोल्ट। ठीक है, उसके बाद दोनों आ, उसके बाद दोनों किलो वोल्ट में है इसलिए हम इसको 25 बस लिख देते हैं। ठीक है, उसके बाद दूसरे का मान क्या हो जाता है, तरंग दैर्ध्य का मान लैम्डा टू बराबर एच बटे वर्गमूल दो एम क्यू सौ। ठीक है, तो अब क्या करते हैं हम, आ, यह क्या हो जाएगा, समीकरण एक हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, समीकरण दो हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं, समीकरण दो में समीकरण एक को भाग देते हैं तो क्या होता है, समीकरण दो में समीकरण एक को भाग देने पर क्या हो जाएगा, लैम्डा टू बटे लैम्डा वन बराबर एच बटे वर्गमूल दो एम क्यू सौ बटे एच बटे वर्गमूल दो एम क्यू पच्चीस। ठीक है, अब क्या होगा, ये सब चीज़ तो क्या हो जाएगा, आपस में कट जाएगा। तो कटने के बाद यहाँ पर क्या आ जाएगा, एक बटे वर्गमूल सौ बटे एक बटे वर्गमूल पच्चीस। ठीक है, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, क्या, वर्गमूल पच्चीस बटे सौ। ठीक है, तो ये पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, तो ये क्या हो जाएगा, वर्गमूल चार का मान क्या हो जाएगा, एक बटे दो। तो क्या हो जाएगा, लैम्डा टू बटे लैम्डा वन बराबर एक बटे दो। तो लैम्डा टू का मान क्या हो जाएगा, टू लैम्डा वन। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि जब हम इलेक्ट्रॉनों को सौ सौ किलो वोल्ट से त्वरित त्वरित करते हैं तो उस समय पहले तरंग दैर्ध्य की तुलना में दूसरे तरंग दैर्ध्य का मान क्या हो जाएगा, पहले तरंग दैर्ध्य का आधा हो जाएगा। ठीक है, मतलब दूसरे तरंग दैर्ध्य डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य का मान 25 किलो वोल्ट इलेक्ट् 25 किलो वोल्ट से त्वरित इलेक्ट्रॉन के तरंग दैर्ध्य के मान का आधा हो जाएगा। यही हमारे प्रश्न का उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।